How to get refund from Avast subscription. Guys, अगर आपने avast dot com के अंदर किसी प्रीमियम प्लान को सब्सक्राइब किया है और अभी आप उसको रिफ़ंड करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे रिफ़ंड के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। सो, सबसे पहले गाइस आपने avast dot com के अंदर अपना अकाउंट लॉगिन करना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने अपना अकाउंट लॉगिन किया है, ठीक है। एंड लॉगिन करने के बाद गाइस आपने सिंपली जाना है अकाउंट सेटिंग्स पे, ठीक है। एंड अकाउंट सेटिंग्स के अंदर गाइस अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा पेमेंट्स मैनेजमेंट का, ठीक है। तो आपने इसके नीचे यहाँ पर कॉन्टैक्ट आवर सपोर्ट के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं how can we help, and यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा रिफ़ंड रिक्वेस्ट का, तो आपने रिफ़ंड रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक कर लेने के बाद गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं which product do you want to have refunded. So आपने यहाँ पर एक प्रोडक्ट चूज़ करना है कि आपने किस चीज़ को परचेज़ किया है या किस चीज़ को आपने सब्सक्राइब किया है, ठीक है। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं an Avast software product, Avast internet security, Avast premier, secure line VPN, clean up premium और अदर avast प्रोग्राम्स, ठीक है। एंड दूसरे नंबर पर है avast premium tech support. So यहाँ पर आपने जिस चीज़ को परचेज़ किया होगा, जिस चीज़ को आपने सब्सक्राइब किया होगा, आपने उसको सेलेक्ट करना है। लेट्स से अगर आपने किसी सॉफ्टवेयर को बाई किया है, परचेज़ किया है, तो आपने यहाँ पर एन avast सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट को सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपने इसको नेक्स्ट कर लेना है। नेक्स्ट कर लेने के बाद गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं which product do you want to have refunded. So यहाँ पर हमारे पास आ गया है एन avast सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपने क्या करना है, tell us more, quick question, could you please tell us why you are requesting refund, maybe we can help. तो यहाँ पर आपने एक क्वेश्चन सेलेक्ट करना है। लेट से यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर देता हूँ I accidentally bought the same product more than once. And select कर लेने के बाद गाइज यहाँ पर आपके पास आएगा ऑर्डर आईडी। यहाँ पर गाइज आपने अपना ऑर्डर आईडी टाइप करना है एंड उसके बाद आपने यहाँ पर अपना first name last name type करना है, अपना ईमेल एड्रेस टाइप करना है एंड यहाँ पर आपने डिस्क्रिप्शन ऑफ द इशू, तो यहाँ पर आपने अपने इशू को डिस्क्राइब करना है, ठीक है। एंड उसके बाद आपने स्टार्ट चैट के ऊपर क्लिक कर लेना है, ठीक है। ऑर्डर आईडी फाइंड आउट करने के लिए आपने how to find it के ऊपर क्लिक करना है, तो आपके पास ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं find your Avast order number.
सो, आपको जो ईमेल रिसीव हुआ होगा avast की तरफ से उसके अंदर आपका ऑर्डर आईडी होगा, ठीक है। सो, आपने अपने ईमेल इनबॉक्स में जाना है एंड then आपको आपका ऑर्डर आईडी जो है वो मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है ऑर्डर आईडी, ठीक है। सो, आपने यहाँ पर ऑर्डर आईडी टाइप करना है एंड आपने ये बाकी इन्फॉर्मेशन जो है इसको फिल करना है एंड then आपने स्टार्ट चैट के ऊपर क्लिक करना है। सो, जैसे ही आप स्टार्ट चैट के ऊपर क्लिक कर दोगे गाइज आपके पास चैट जो है यहाँ पर ओपन हो जाएगी। देन आपने रिक्वेस्ट करना है एंड आपकी जो रिक्वेस्ट है वो प्रोसेस हो जाएगी एंड आपके जो पैसे हैं वो आपको रिफ़ंड हो जाएंगे, ठीक है। सो दैट्स इट गाइज, आज की वीडियो में बस इतना ही। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा एंड uh, मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and good bye.